Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे फरवरी 2022 के थर्ड वीक यानी कि तीसरे सप्ताह के गिरिराज न्यूज़पेपर के हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स। इसके अलावा अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहां से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, for research and conservation of endangered Himalayan herbs, the first biodiversity park of Himachal Pradesh has been established at which place? लुप्त प्राय हिमालयी जड़ी बूटियों के अनुसंधान और संरक्षण के लिए हिमाचल प्रदेश का पहला जैव विविधता पार्क किस स्थान पर स्थापित किया गया है? तो ये मंडी जिले के बुलाह में स्थापित किया गया है। तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने लुप्त प्राय हिमालयी जड़ी बूटियाँ यानी कि एंडेंजर्ड हिमालयन हर्ब्स के संरक्षण की दिशा में अपने योगदान देने के लिए हिमाचल प्रदेश का पहला जैव विविधता पार्क यानी कि बायोडाइवर्सिटी पार्क इसकी स्थापना की है। और ये जो स्थापना की गई है मंडी जिले की जंजैली घाटी के बुलाह में इसे बनाया गया है और लगभग एक करोड़ रुपए की लागत से इसे बनाया गया है। और ये हिमाचल प्रदेश का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क है यानी कि पहला जैव विविधता पार्क है। और इसे हिमाचल प्रदेश के वन विभाग ने राष्ट्रीय हिमालयी अध्ययन मिशन यानी कि national mission on Himalayan studies इनके तहत जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है। और ये राज्य का पहला जैव विविधता पार्क होगा जहां पर कि एंडेंजर्ड हर्ब्स के संरक्षण के लिए कार्य किया जा रहा है। इसके अलावा जितने भी पहाड़ों पर विलुप्त होने वाली जड़ी बूटियां हैं उनका संरक्षण किया जाना है, उनके लिए एक हर्बल नर्सरी का भी निर्माण किया गया है, जिसमें कि नागछत्री, धूप, कड़ू, सर्पगंधा, चिरायता, बारबरी, चौरा, पठानबेल, पत्थरचटा, भुटकेसी, न्यार, मुश्कतवाला, वन अजवैन, कुथ, गैसरे, संसरपाली, रतनजोत, आतिशपति, वन काकड़ी, शिंगली मिंगली, जंगली लहसुन, डोरी घास और डुंगटोली, इस तरह की जो भी जड़ी बूटियां हैं वहाँ पर प्रदर्शित की गई हैं। Where has the country's first green tax barrier with FASTag facility been installed? FASTag सुविधायुक्त देश का पहला ग्रीन टैक्स बैरियर कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये मनाली में स्थापित किया गया है। तो हाल ही में मनाली में फास्टैग सुविधायुक्त देश का पहला ग्रीन टैक्स बैरियर स्थापित किया गया है। और हिमाचल प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने कि ग्रीन टैक्स एकत्रित करने के लिए N E T C FASTag barrier स्थापित किया है। और यह बैरियर जो है मनाली में लगाया गया है। जब भी आप मनाली जाओगे और वहाँ पर एंटर होने वाले होंगे तो वहाँ पर आपको ये ग्रीन टैक्स बैरियर देखने को मिलेगा। और ये जो है ऑटोमेटेड फास्टैग बैरियर है और इस पर ग्रीन टैक्स का भुगतान किया जा सकता है। और ये जो ग्रीन टैक्स बैरियर है इसे कुल्लू जिला प्रशासन ने, जो हमारा सूचना प्रौद्योगिकी विभाग है यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट है, इसके अलावा आईडीएफसी बैंक और national payment corporation of India, इनके सहयोग से इसकी स्थापना की है।
Chamanlal Gachli who passed away recently was the former MLA of which assembly? Chamanlal Gachli जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस विधानसभा के पूर्व विधायक थे? तो ये कसौली के पूर्व विधायक थे। तो कसौली के पूर्व विधायक चमनलाल गचली छिहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया और ये परवाणु के रहने वाले थे और ये पेशे से वकील थे और इन्होंने अपना पहला विधानसभा का चुनाव था वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी से लड़ा था। उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ पचासी और उन्नीस सौ नब्बे में इन्होंने जो चुनाव लड़े थे वो स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में लड़े थे। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में हिमाचल विकास कांग्रेस यानी कि जो हिमाचल विकास कांग्रेस थी उसके उम्मीदवार के रूप में इन्होंने चुनाव लड़ा था। और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब वे भाजपा सरकार के तहत हिमाचल विकास कांग्रेस के सदस्य थे तो उन्हें S C S T corporation का वाइस चेयरमैन भी बनाया गया था। Martyr Ankesh Bhardwaj, one of the seven members team trapped in avalanche in Arunachal Pradesh, belong to which district of Himachal Pradesh? Arunachal Pradesh में हिमस्खलन में फंसी सात सदस्यीय टीम में से एक शहीद अंकेश भारद्वाज हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थे? तो हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले से संबंधित थे। तो अरुणाचल प्रदेश में एक हिमस्खलन आया था, एवलांच आया था, उसमें हमारी इंडियन आर्मी की सात सदस्यीय टीम फंसी थी। उनमें से एक थे अंकेश भारद्वाज जो कि शहीद हो चुके हैं। तो राजकीय सम्मान के साथ बिलासपुर जिले में जो उनका पैतृक गांव है सेऊ, वहां पर उनका अंतिम संस्कार किया गया। Where did Chief Minister Jairam Thakur recently inaugurate the Art Centre Una constructed at a cost of rupees sixteen point seven eight crore? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हाल ही में सोलह दशमलव सात आठ करोड़ रुपए की लागत से निर्मित कला केंद्र ऊना का लोकार्पण कहाँ किया है? तो कहाँ किया है? ये किया है ऊना के समूर कला में। Which festival of Pangi Valley of Chamba district is started on the night of Mauni Amavasya with the worship of King of the Demons Bali? Chamba जिले की पांगी घाटी का कौन सा त्यौहार मौनी अमावस्या की रात को राक्षसों के राजा बलि की पूजा अर्चना के साथ शुरू किया जाता है? कौन सा त्यौहार है ये? ये है जुकारू फेस्टिवल। तो चंबा जिले की पांगी घाटी में जुकारू त्यौहार मनाया जाता है और इसे मुख्य रूप से पंगवाल समुदाय के लोग मनाते हैं और इसे मौनी अमावस्या की रात को शुरू किया जाता है। मौनी अमावस्या समस्त देश में मनाई जाती है, पूरे भारत में मनाई जाती है, लेकिन जो जुकारू त्यौहार है उसे पंगवाल समुदाय द्वारा मनाया जाता है। और जो पंगवाल समुदाय हो, चाहे वो लाहौल स्पीति में, कुल्लू में, किन्नौर में और तिब्बती एरिया में और नेपाली एरिया में जहाँ पर भी रहते हैं, उन सभी के द्वारा वहाँ पर इसे मनाया जाता है। और जुकारू त्यौहार मौनी अमावस्या की रात को राक्षसों के राजा बलि की पूजा अर्चना के साथ शुरू किया जाता है। देखिए, लोक आस्था के अनुसार ऐसा माना जाता है कि मकर संक्रांति के उपरांत समस्त देवता स्वर्ग प्रवास पर चले जाते हैं और जो भगवान शिव हैं, जिनको कि पांगी घाटी में शीतबुड़ी और शीतराज के नाम से जाना जाता है, उन्हें पूजा जाता है, वो एक महीने के लिए चंद्रभागा में प्रवेश करते हैं। उसके बाद जो पांगी घाटी है वहाँ पर राक्षसों का राज होता है और लोगों की रक्षा करने वाला वहाँ कोई नहीं होता है। तो उस समय राजा बलि और पितृ देवता लोगों की रक्षा करते हैं।
और जुकारू त्यौहार के दिन राजा बलि की पूजा के लिए जो फूल चढ़ाए जाते हैं, उनके बाद माघ पूर्णमासी के दूसरे दिन जौ, गेहूं और एलो के दानों को बर्तन में डालकर फूल तैयार किए जाते हैं, उन्हें राजा बलि को चढ़ाया जाता है और इन फूलों को कहते हैं जेवरा का फूल। याद रखिएगा, इन फूलों को जेवरा का फूल कहते हैं। और इसके अलावा जो जुकारू उत्सव है करीब करीब एक महीने तक चलता है ये। और कुछ और त्यौहार भी मनाए जाते हैं पांगी घाटी में, जैसे कि मकर संक्रांति में कुछ और त्यौहार शुरू होते हैं और माघ पूर्णिमा के दिन भी कुछ त्यौहार शुरू होते हैं, जैसे कि एक है चजगी और खाहुल। चजगी और खाहुल एक ही त्यौहार है, कुछ एरिया में इसे चजगी कहते हैं, कुछ में खाहुल कहते हैं। और इस त्यौहार को भी पितरों को समर्पित किया जाता है। और दस दिन बाद एक और त्यौहार होता है जिसे कहते हैं समल का त्यौहार, और ये त्यौहार जो है पिशाचनियों को शांत करने के लिए मनाया जाता है। इसके अलावा जहाँ जहाँ पर भी पंगवाल समुदाय के लोग रहते हैं, चाहे वो लाहौल स्पीति में रह रहे हों, कुल्लू में, किन्नौर में, चंबा में, धर्मशाला में, इसके अलावा नेपाल में और तिब्बत में जहाँ जहाँ पर भी रहते हैं, वो सभी जुकारू फेस्टिवल को बड़े हर्षोल्लास से मनाते हैं। इसके अलावा तिब्बती मूल के लोग जो हैं इस उत्सव को लोसार के रूप में मनाते हैं। लाहौल स्पीति, किन्नौर और कुल्लू यहाँ के लोग फागली के नाम से इसे मनाते हैं। और जो हमारा केंद्र शासित राज्य जम्मू है, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू है, वहाँ का एक विकास खंड है जिसका नाम है पटर। वहाँ के लोग जुकारू त्यौहार के दिन शिव पार्वती के विवाह की रस्म को भी निभाते हैं। Recently, Chief Minister Jairam Thakur has flagged off an ambulance donated by which bank for the Kupvi block in Chopal area of Shimla district? हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शिमला जिले के चौपाल क्षेत्र में कुपवी ब्लॉक के लिए किस बैंक द्वारा दान की गई एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है? तो इसे दान दिया गया है पंजाब नेशनल बैंक द्वारा। When was the 108 National Ambulance Service started in the state under public and private partnership with Himachal Pradesh government? Himachal सरकार के साथ सार्वजनिक एवं निजी भागीदारी के तहत प्रदेश में 108 नेशनल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत कब की गई थी? कब की गई थी? ये की गई थी 25 दिसंबर 2010 को। तो हिमाचल सरकार के साथ सार्वजनिक एवं निजी भागीदारी के तहत 108 नेशनल एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत 25 दिसंबर 2010 को की गई थी। और अभी हिमाचल प्रदेश में 204 इनकी चार पहिए वाली एम्बुलेंस है, यानी कि जो फोर व्हील वाली एम्बुलेंस होती है, और छः बाइक एम्बुलेंस है। टोटल होगी ये 210। इतनी इन इनकी जो 108 नेशनल एम्बुलेंस सर्विस है, इनकी यहाँ पर एम्बुलेंस है हिमाचल प्रदेश में। और 11 साल जो है इनके कार्यकाल के पूरे हो चुके हैं। और अभी तक लगभग पंद्रह दशमलव पाँच शून्य लाख आपातकालीन मामले जो हैं उनको रिस्पॉन्ड ये कर चुके हैं। इसके अलावा जब कोविड की पहली लहर आई थी तो उस समय भी इन्होंने काफ़ी योगदान दिया। लगभग पैंतालीस हज़ार आपातकालीन मामले इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं, जिनमें कि सबसे ज़्यादा जो मामले थे वो 108 एम्बुलेंस को आए थे, वो आए थे ऊना ज़िले से। नंबर दो पर था कांगड़ा, नंबर तीन पर सोलन, नंबर चार पे मंडी, पाँच पे शिमला, छः पे किन्नौर और सात पे लाहौल स्पीति। तो इन जिलों के जो सबसे ज़्यादा मामले इनको आए थे।
इसके अलावा जो हमारा ये 108 एम्बुलेंस सर्विस है, इमरजेंसी रिस्पॉन्स सर्विस है, इसे सुचारू रूप से चलाया जाता है जी वी के ई एम आर आई द्वारा, जिसके कि हिमाचल प्रदेश के राज्य के प्रमुख हैं Mehul Sukumaran. In how many districts of Himachal Pradesh as much as 10,000 hectares of land have been identified for implementing the project under the Subtropical Horticulture Irrigation and Value Addition Project, that is HP Shiva project? Himachal Pradesh के कितने जिलों में उपोष्ण कटिबंधीय बागवानी, सिंचाई और मूल्य संवर्धन परियोजना यानी कि एचपी शिवा के तहत परियोजना को लागू करने के लिए 10,000 हेक्टेयर भूमि की पहचान की गई है। तो कितने जिलों में पहचान की गई है? तो मुख्य परियोजना को लागू करने के लिए 7 जिलों में 10,000 हेक्टेयर भूमि की पहचान की गई है। तो अभी वर्तमान में हिमाचल प्रदेश में 2.34 लाख हेक्टेयर क्षेत्र जो है वो हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत है, बागवानी के अंतर्गत है। और पिछले 4 वर्षों में हिमाचल प्रदेश में 31.40 लाख मीट्रिक टन फल उत्पादन हुआ है। इसके अलावा जो हमारे गर्म जलवायु वाले निचले एरिया हैं हिमाचल प्रदेश के, वहाँ पर बागवानी का विकास करने के लिए, बागवानी की जो अपार संभावनाएं हैं उनको दृष्टिगत करने के लिए काफ़ी प्रोजेक्ट चलाए गए हैं। उनमें से एक है एचपी शिवा प्रोजेक्ट। हिंदी में इसकी फुल फॉर्म है उपोष्ण कटिबंधीय बागवानी सिंचाई एवं मूल्य संवर्धन परियोजना, और इंग्लिश में प्रोजेक्ट इसकी फुल फॉर्म है sub tropical horticulture irrigation and value addition project. और इसे जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक की फाइनेंशियल असिस्टेंस वित्तीय सहायता से चलाया गया है। और इनके द्वारा अभी 975 करोड़ रुपए की लागत जो है अभी वो सैंक्शन की गई है, जिसमें से कि एक सौ पचानवे करोड़ रुपए जो है हिमाचल प्रदेश सरकार का अंशदान है। और ये जो परियोजना है एशियन डेवलपमेंट बैंक की एचपी शिवा प्रोजेक्ट वाली जो परियोजना है, इसके अंतर्गत सिंचाई सुविधा के साथ साथ फलों की बेहतर किस्मों में से बागवानी क्षेत्र में क्रांति लाने के उद्देश्य से अमरूद, लीची, अनार और नींबू इनकी प्रजाति के फलों को पायलट परीक्षण के लिए एशियन विकास बैंक के मिशन के अंतर्गत 75 करोड़ रुपए वित्त पोषित भी किए गए हैं। और ये जो अमरूद, लीची, अनार और नींबू इनकी प्रजातियों के लिए जो पायलट प्रशिक्षण किया गया है, ये बिलासपुर, हमीरपुर, मंडी और कांगड़ा इन जिलों के 12 विकास खंडों के 17 समूह के अंतर्गत किया गया है। और लगभग 200 हेक्टेयर क्षेत्र के जितने भी किसान हैं उनका चयन किया गया है और वहाँ पर पौधारोपण किया गया है। इसके अलावा जो मुख्य परियोजना है, जो भी हमने क्वेश्चन में डिस्कस किया था, तो उसमें 7 जिलों को सिलेक्ट किया गया है। 7 जिले हैं सिरमौर, सोलन, ऊना, बिलासपुर, हमीरपुर, कांगड़ा और मंडी। इनके 28 विकास खंडों में लगभग 10,000 हेक्टेयर भूमि की पहचान की गई है, जिससे कि लगभग 25,000 से अधिक किसान परिवार लाभान्वित होंगे। इसके अलावा जो एचपी शिवा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है, इसके अंतर्गत जो हमारा एएफसी इंडिया लिमिटेड है, उनके सहयोग से बागवानों को संगठित कर सहकारी समितियों का गठन किया जा रहा है और इन्हें पंजीकृत भी किया जा रहा है।
In which year the Himachal Pradesh minor minerals concession and minerals prevention of illegal mining transportation and storage rules was passed for which the Himachal Pradesh cabinet has approved the amendment. Himachal Pradesh गौण खनिज रियायत और खनिज अवैध खनन, उसके परिवहन एवं भंडारण का निवारण नियम किस वर्ष पारित किया गया था, जिसके संशोधन के लिए हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई है। एक रूल है जिसे कि कहते हैं Himachal Pradesh minor minerals concession minerals prevention illegal mining transportation and storage rules. इसके लिए अब कुछ संशोधन किए गए हैं। तो ये रूल जो है किस वर्ष पारित किए गए थे? तो वर्ष 2015 में इन्हें पारित किया गया था। तो जो हिमाचल प्रदेश के हिमाचल प्रदेश गौण खनिज रियायत, खनिज अवैध खनन, उसके परिवहन एवं भंडारण का निवारण एक नियम बनाया गया था वर्ष 2015 में। अब इनके संशोधन के लिए हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा अनुमति दे दी गई है। अनुमति क्यों दी गई? ताकि सड़कों और जो सुरक्षा दीवार है, रिटेनिंग वॉल्स हैं, डंगे और सीलिंग सोलिंग है, उनमें जो लघु खनिज पदार्थ हैं उनका उपयोग जो अच्छे ढंग से किया जा सके। इसके अलावा जो हमारा ग्रामीण क्षेत्र है, रूरल एरिया है, वहाँ पर जितने भी निर्माण कार्य होते हैं उनके लिए पत्थर और रेत जैसे खनिज पदार्थ हैं उनकी आसानी से उपलब्धता सुनिश्चित कराई जा सके। Which budget was presented by the Union Government under the leadership of Prime Minister Shri Narendra Modi on 1 February 2022? केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 1 फरवरी 2022 को लगातार कौन सा बजट पेश किया गया था? तो कौन सा बजट था ये? ये दसवां बजट था। दसवां किस हिसाब से था? क्योंकि जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री बने हैं तब से लेके अभी तक उनका ये दसवां बजट था, उनके सरकार का, उनके कार्यकाल का ये दसवां बजट था। Under the Mukhyamantri Sahara Yojana, how much amount is being provided per month for continuous care to economically weak people suffering from serious disease? मुख्यमंत्री सहारा योजना के तहत गंभीर बीमारियों से पीड़ित आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को निरंतर देखभाल के लिए कितनी धनराशि प्रति माह प्रदान की जा रही है? कितनी राशि दी जा रही है? ये दी जा रही है तीन हज़ार रुपये। Where is the war memorial established in the memory of martyrs in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में शहीदों की याद में युद्ध स्मारक कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये धर्मशाला में स्थापित किया गया है और जो दूसरा स्थापित किया जाएगा वो हमीरपुर में स्थापित किया जाएगा। Which two personalities of the state have been awarded Padma Shri recently? प्रदेश की किन दो विभूतियों को हाल ही में पद्मश्री प्रदान किया गया है? तो काफ़ी फेमस लोग हैं ये। एक हैं विद्यानंद सरैक जो कि सिरमौर जिले के रहने वाले हैं, दूसरी हैं ललिता वकील जो कि चंबा जिले की रहने वाली हैं। In which district of Himachal Pradesh organised cultivation of cinnamon has been started on pilot basis? Himachal Pradesh में दालचीनी की संगठित खेती के लिए किस जिले में पायलट आधार पर परियोजना शुरू की गई है? तो किस जिले में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है? ये किया गया है ऊना जिले में शुरू। What is the literacy rate of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh की साक्षरता दर कितनी है? कितनी है? ये है 82.80%।
Himachal government has signed an MOU with which state for the construction of Adi Badri dam? Himachal सरकार ने आदि बद्री बांध के निर्माण के लिए किस राज्य के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किसके साथ हस्ताक्षर किए गए हैं एमओयू पर? ये किए गए हैं हरियाणा की सरकार के साथ। और जो आदि बद्री बांध है, सोम्ब नदी का पानी इसमें उपयोग किया जाएगा और इसमें जो है सरस्वती नदी को रिवाइव किया जाएगा और ये बनाया जाएगा आदि बद्री क्षेत्र में। ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.